एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे जिनको भी वर्चुअल डेबिट कार्ड चाहिए Central Bank of India का, वो कैसे अप्लाई करेगा। इसका स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस है। वर्चुअल डेबिट कार्ड अभी आपको फ्री में ही दिया जाता है। हो सकता है इसका फ्यूचर में कोई चार्ज देना पड़े, ईयरली फीस वगैरह या मेंटेनेंस फीस वगैरह जो है, लेकिन इसका जो वर्चुअल कार्ड का फीस वगैरह है वो हाईएस्ट हो सकता है तीस से चालीस रुपये या पचास के नीचे ही रहेगा जीएसटी वगैरह लेके। तो वर्चुअल कार्ड आप लोग ले सकते हैं ताकि फ़ोन बैंकिंग यानी कि ये जो मोबाइल बैंकिंग देख रहे हैं, इंटरनेट बैंकिंग या कोई ई मैंडेट वगैरह फैसिलिटी करनी हो तो आप जो है वर्चुअल कार्ड के नंबर से कर सकते हो। उस कार्ड से सिर्फ आप एटीएम से कैश विड्रॉल नहीं होगा, बाकी बात सभी काम होगा। लेकिन अभी फिलहाल जो वर्चुअल डेबिट कार्ड है उससे कोई भी काम नहीं हो रहा है Central Bank of India का, वो जो है अभी मेंटेनेंस में अभी फ़िलहाल प्रोवाइड कर रही हैं। आप कैसे अप्लाई करोगे, देखिए सबसे पहले यहाँ से apply for virtual debit card पे क्लिक करके और यहाँ से आप जो है अप्लाई कर सकते हो। लेकिन ये कार्ड अभी आपको ना ही आ, कोई यूपीआई पिन क्रिएट करने, क्योंकि यूपीआई पिन बनाने के लिए जो है एटीएम पिन बनाना पड़ता है, तो इस वर्चुअल कार्ड का अभी फ़िलहाल एटीएम पिन तो नहीं बन पा रहा है। लेकिन जल्द ही न्यू अपडेट आएगी, क्योंकि जब तक वर्चुअल कार्ड दे दिया गया है, जैसे कि आप लोग जानते हैं कि वर्चुअल डेबिट कार्ड दे दिया गया है, उसमें हंड्रेड परसेंट है कि एटीएम पिन आएगा ही आएगा, तभी जो है काम होगा। क्योंकि सेंट्रल बैंक भी जानती है, सेंट्रल बैंक है, सभी बैंक जानती है कि वर्चुअल डेबिट कार्ड देने से उनका पिन भी, जैसे कि कनाडा बैंक अगर आप लोग वर्चुअल डेबिट कार्ड लेते हैं तो उसमें आपको एटीएम पिन एक्टिवेट करने की फैसिलिटी मिलती है, जिसमें साथ ही साथ आप मोबाइल बैंकिंग, इंटरनेट बैंकिंग से एटीएम फैसिलिटी से आप जो है उसके पिन बना सकते हो। तो वैसे सेंट्रल बैंक में एटीएम कार्ड अप्लाई करने के लिए वर्चुअल डेबिट कार्ड, यहाँ से सबसे पहले आपको अकाउंट नंबर सेलेक्ट करना है। उसके बाद कार्ड वेरिएंट में आपको एक ही कार्ड अभी देखने को मिलेगा, रुपे वर्चुअल डेबिट कार्ड। यहाँ देखिए, यहाँ लिखा भी हुआ है कि रुपे वर्चुअल डेबिट कार्ड आपको मिलेगा और कोई भी अदर्स कार्ड यहाँ पर ऑप्शन में नहीं है। कार्ड सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर टर्म एंड कंडीशन एक्सेप्ट करना है। उसके बाद आपका T P I N pin जो भी है, ट्रांजेक्शन पिन, उसे देके प्रोसीड करना है और आपका कार्ड अप्लाई हो जाएगा। और 24 घंटे के अंदर वो कार्ड जो है आपका एक्टिवेट हो जाएगा। उसे एक्टिवेट करना पड़ेगा आपको। यहाँ से देखिए एक्टिवेट वर्चुअल डेबिट कार्ड पे क्लिक करके यहाँ से कार्ड नंबर आएगा आपका ऑटोमेटिकली। मेरा नो कार्ड फाउंड आ रहा है एक्टिवेशन, क्योंकि मेरा ऑलरेडी मैंने एक्टिवेट करवा लिया हूँ। तो मैं आपको वो कार्ड दिखाता हूँ। मैनेज डेबिट कार्ड पे क्लिक करना है तो यहाँ पे आपको कार्ड जो है वो जो भी कार्ड आपका अगर एक्टिवेट हो जाता है तो यहाँ पे कार्ड शो करेगा। उसके बाद लिमिट वगैरह भी मॉडिफिकेशन कर सकते हैं। देखिए हमारा यहाँ डेबिट कार्ड जो है शो कर दिया गया है। आई होप आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों को शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपका फिर भी कोई भी सवाल हो तो कमेंट में बिंदास पूछिएगा। Thank you so much. मिलते हैं आपके अगले इन्फॉर्मेशन के साथ।